जब किसी नए रिश्ते में आपका पार्टनर आप पर भरोसा ना कर पाए तब क्या करें? वो आपको उस तरह से ट्रीट ही नहीं कर पा रहा जैसा आप उन्हें ट्रीट कर रहे हैं। आप जैसा आप भरोसा उन पर दिखा पा रहे हैं वैसा वो भरोसा आप पर दिखा ही नहीं पा रहा, तब क्या करें? नमस्ते है जी, मैं हूं Mayank Dhairyawan, आपका अपना happy wala healer. दोस्तों, हम यहाँ हील करना सीखते हैं लाइफ की छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को, जिन्हें सीख कर आप अपनी पर्सनल और सोशल लाइफ में ग्रो करते हैं, वो भी हैप्पी वाले अंदाज में। भरोसा एक ऐसा शब्द जो छोटा तो बहुत है लेकिन इसके मायने बहुत गहरे हैं। सागर छोटा पड़ जाएगा इस भरोसे के अंदर। ये एक बार टूट गया तो जुड़ने में बहुत मुश्किल लेता है, और अगर ये है तो सामने वाला आपके लिए कुछ भी कर गुजरता है। तो भरोसा रिश्ते में होना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा। पर तब क्या करें जब आपका पार्टनर, जब सामने वाला आप पर भरोसा ना कर पाए, स्पेशली तब जब रिश्ता नया है, एक नए रिश्ते में आप आए हैं, आप उन्हें अपना पूरा ट्रस्ट दे रहे हैं, पूरा भरोसा दिखा रहे हैं, पर वो आप पर भरोसा कर ही नहीं पा रहा। आपकी हर चीज़ों पर उसे डर है, संदेह है। तो वैसे कंडीशन में आपको सिर्फ पूरी ईमानदारी से बने रहना है, अपने हिस्से की ईमानदारी निभाते रहना है, क्योंकि इस नए रिश्ते में आप उन्हें चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो आपके साथ रहे, और क्योंकि आप चाहते हैं वो आपके साथ रहे, इसलिए आपको एफर्ट नहीं करना है, आपको सिर्फ वो करना है जो आप हो। देखो, अगर आप बदमाश हैं, अगर आप मक्कार हैं, अगर आप धोखेबाज हैं, तब तो फिर आपको, आप पहले ही गलत हैं, तो आपका सेल्फ डाउट ही आपको ले डूबेगा। लेकिन क्योंकि आप ईमानदार हैं, अगर आप अच्छे इंसान हैं, आपने इस रिश्ते को ईमानदारी से शुरू की है, तो कुछ समय बाद उन्हें विश्वास हो जाएगा। समझिए इस बात को कि वो आप पर भरोसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जैसे आप एक बहुत लंबी यात्रा तय करके यहाँ तक आए हैं, वैसे ही वो भी, चाहे वो मेल हो या फीमेल, वो भी एक लंबी यात्रा करके ही यहाँ तक आए हैं। और इस लंबी यात्रा में ना जाने कितने धोखे, ना जाने कितने कलेश, ना जाने कितने दुख या सुख उन्होंने देखे हैं। और इसलिए अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस की वजह से ही वो आप पर संदेह कर रहे हैं, वो आप पर विश्वास नहीं कर पा रहे। तो ये विश्वास आते आते आता है।
और अविश्वास आ जाता है। <laughs> तो घबराइए नहीं, आप अपने हिस्से की ईमानदारी निभाइए, वो आपसे प्रेम करेंगे। विश्वास के साथ एक और बात है कि कभी-कभी रिश्ते में हमेशा से विश्वास था, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां हो गई जिसकी वजह से अब सामने वाला आप पर विश्वास नहीं कर पा रहा है। आपसे कोई ऐसा गुनाह हो गया, आपसे कुछ ऐसा गलत हो गया जिसकी वजह से वो भरोसा ही नहीं कर पा रहा है, भरोसा दिखा ही नहीं पा रहा है। रिश्तों में भरोसा पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है, वो आप पे भरोसा कर ही नहीं पा रहा। तो उस कंडीशन में आपको वो हर काम करना होगा जो भरोसा दिलाने के लिए ज़रूरी है। क्योंकि एक बात है ना, एक कहावत है, कहावत नहीं सच्ची बात है कि वक्त हर ज़ख्म का मरहम है। वक्त हर ज़ख्म का मरहम है। वक्त के साथ आप वो काम करने शुरू कर देंगे जो विश्वास दिलाने के लिए ज़रूरी है, तो आप पर विश्वास करना शुरू कर देंगे। और अगर ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो गया है, अविश्वास बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो गया, बहुत ज़्यादा इसको लेकर परेशानी हो गई है, तो ये बिल्कुल सही समय है कि आप दोनों ही म्यूचुअल डिसीज़न लेकर के अलग हो जाएं या स्पेस ले लें। क्योंकि स्पेस एक ऐसा अमृत है, उपवास एक ऐसा अमृत है, व्रत एक ऐसा अमृत है जिसमें आप चीज़ों को जब कंज्यूम करना बंद कर देते हैं तो उसकी लैकनेस क्रिएट होती है, और जब लैकनेस क्रिएट होती है, जब कमी क्रिएट होती है, तो अपने आप तृष्णा जागती है। यानी कि आपको उनकी याद आने लगती है। एक्चुअली आप उन्हें याद नहीं करते हो, उनके द्वारा दिए हुए मोमेंट्स को याद करते हो, उनके द्वारा दिए हुए पलों को याद करते हो। जो भी respect, empathy, sympathy, touchwood, love, care, attention, जो भी उनसे आपको मिला था अब तक, आप उन्हें मिस करने लगते हो। और जब आप उन्हें मिस करने लगते हो तो उसके साथ साथ आप उस पर्सन को भी मिस करने लगते हो। और ऐसे ही इस उपवास के बाद, बाद इस लैकनेस के बाद, इस स्पेस के बाद जब आप वापस से मिलते हो तो सब कुछ अच्छा हो चुका होता है। तो एक बहुत अच्छा तरीका ये भी है कि पुराने रिश्ते में, नए की बात नहीं कर रहा हूँ, नए रिश्ते में स्पेस लोगे तो ख़त्म ही हो जाएगा, शुरू हुआ ही कहाँ था जो स्पेस लोगे। तो पुराने रिश्ते में स्पेस लेंगे तो चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, क्योंकि जब आप एक दूसरे की कमी से गुजरोगे और फिर मिलोगे तो फिर प्रेम के साथ ही शुरुआत होगी। एंड मच बेटर है कि स्पेस के बाद जब मिले तो म्यूचुअली ये बात कर लें कि अब से हम ये ये चीज़ें नहीं करेंगे, अब से हम ये इन इन चीज़ों पर ध्यान देंगे, अब से हम इन इन चीज़ों पर काम करेंगे। तो this is a very good thing in your relationship. प्रेम से रहिए। <laughs> नमस्ते जी।